नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel A S academy में। आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन की सेकंड काउंसलिंग के बारे में। दोस्तों, आपको बताते हैं कि गेस्ट फैकल्टी का जो टिक करना था उसके बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण अपडेट है, क्योंकि इसमें हजारों छात्र ऐसे हैं जिनके मन में ये प्रश्न है कि यदि हमने पहले गेस्ट फैकल्टी में टिक किया था तो अभी हमें करना है या नहीं करना है। इसी के बारे में हम जानकारी आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ देने वाले हैं, इसलिए बने रहिए इस वीडियो में अंत तक, आपके प्रश्न सारे क्लियर हो जाएंगे, कोई भी प्रश्न आपके मन में नहीं रहेगा। इस बात को आप याद रखिएगा। मैं आपको बता देता हूं गेस्ट फैकल्टी में किसको टिक करना है किसको नहीं करना है, उनके लिए ये आदेश जारी हुआ था। ये आदेश लगभग आप सभी को पता है, लोक शिक्षण संचालनालय के द्वारा किया गया था और उन्होंने लिखा था कि आपको 4 मई 2023 से 8 मई 2023 तक, यहाँ देखिएगा, यहाँ आपको 4 से लेके 8 तारीख तक गेस्ट फैकल्टी में टिक करना था। यदि आपके न्यूनतम 200 दिन या 3 शैक्षणिक सत्र हैं तो उन्हीं छात्रों को टिक करना था, ठीक है, जिनके या तो 200 दिन कंप्लीट हो चुके हैं या फिर उनके 3 शैक्षणिक सत्र ऐसे हैं जिनने उसमें पढ़ाया है, तो उन व्यक्तियों को, उन छात्रों को गेस्ट फैकल्टी में टिक करना था। लेकिन अब प्रश्न ये आता है कि भाई हमने पहले गेस्ट फैकल्टी में टिक कर दिया था और अभी हम गेस्ट फैकल्टी हैं, तो हम करें या ना करें, या फिर हमने पहले गेस्ट फैकल्टी में टिक नहीं किया था, अब हम गेस्ट फैकल्टी के 200 दिवस कंप्लीट कर चुके हैं, तो अब हमें टिक करना है कि नहीं। तो इसमें हम जरा एक बार आगे देखते हैं, इसको बिल्कुल प्रूफ के साथ समझ लेते हैं। आप देख रहे हैं टीचर रिक्वायरमेंट काउंसलिंग, इसको देख रहे हैं टीआरसी की वेबसाइट है, एक स्टूडेंट से उनकी डिटेल है, उनकी डिटेल है। तो उन्होंने पहले गेस्ट फैकल्टी में टिक किया था। आप लोग यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर गेस्ट फैकल्टी में क्या लिखा है, हाँ लिखा है, यानी एस लिखा है। उन्होंने पहले ही टिक कर लिया था। क्यों? क्योंकि उनको 200 दिन कंप्लीट पहले हो चुके थे और 3 शैक्षणिक सत्र उनके पहले थे, इसलिए उन्होंने यहाँ पर गेस्ट फैकल्टी में हाँ लिखा था। अब यदि बात कही जाए कि इन्होंने यदि पहले हाँ किया था तो क्या अभी फिर से उनको गेस्ट फैकल्टी में टिक करना है या नहीं, तो यहाँ पर मैं बता दूं आपको इस तरीके से लिखा आएगा। क्या लिखा आएगा, T R C dot M P online government dot in पर लिखा आ रहा है you have already updated your guest faculty details, मतलब आपने अपनी गेस्ट फैकल्टी के डिटेल पहले ही अपडेट कर दी है, तो अब आपको अपडेट करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ओके का बटन है, क्लियर है। मतलब सिंपल सी बात क्लियर शब्दों में लिखा है कि you have already updated your guest faculty detail, मतलब अब आपको ज़रूरत नहीं है यदि आपने गेस्ट फैकल्टी में पहले टिक किया था तो। यदि आपके अभी 200 दिन और 3 शैक्षणिक सत्र कंप्लीट हो गए हैं तो आपको अभी गेस्ट फैकल्टी में टिक करना है, और यदि आप पहले कर चुके हैं तो आपको टिक करने की ज़रूरत नहीं है। इस बात को विशेष ध्यान दीजिएगा। ये मैं इसीलिए आपको लेकर आया हूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में प्रश्न है और कंफ्यूजन है कि हमने पहले किया था, अभी करना है कि नहीं करना है, या फिर अभी हैं तो करें कि ना करें। तो याद रखिएगा, यदि आपने टिक नहीं किया है तो कर देना, और आपने पहले किया है तो आपको टिक करने की आवश्यकता नहीं है। और सोच समझ के टिक करना, क्योंकि गेस्ट फैकल्टी और नॉन गेस्ट फैकल्टी में अलग-अलग बहुत फ़र्क है, इसलिए समझ लेना और कोशिश करें। अब हम जो 9 तारीख को, मेरी सभी से अपील है कि 9 मई को हम लोग जो इक्यावन हज़ार पदों के लिए प्रयास कर रहे हैं, इसमें अधिक से अधिक छात्र भोपाल पहुंचे और इस आंदोलन में भाग लें, क्योंकि अंतिम प्रयास यदि आप कर लेंगे तो आपका भविष्य बन जाएगा और आपका भविष्य सुरक्षित हो जाएगा। याद रखिएगा, वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है और आपके प्रश्न और बहुत सारे स्टूडेंट से प्रश्न हो सकते हैं, इसलिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करना, और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा। Thank you.